हेलो एवरीवन, मैं Monika poonia स्वागत करती हूँ आप सभी का Diligent SSCian यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज की हमारी वीडियो SSC CGL का जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए होने वाली है। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनको मैंने यूज़ किया था और कुछ ऐसे चैलेंजेस हैं जो मैंने अपने एग्ज़ाम के टाइम पे फेस किए थे। अराउंड ट्वेंटी प्लस एग्ज़ाम्स मैंने अपीयर हुई होंगी मैं, और उन सारे एग्ज़ाम्स का एक कलेक्टिव एक्सपीरियंस है कि मेरे को इस टाइप से दिक्कत आई थी तो किसी एस्पिरेंट को ये दिक्कत आ सकती है या ये इशू हो सकता है, तो वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो जिन लोगों को भी SSC CGL 2024 का एग्ज़ाम देना है या नियर बाय कोई भी एग्ज़ाम देना है, वो इस वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखना। कुछ ना कुछ टिप्स आपको ऐसे ज़रूर मिलेंगे जो आप अपने एग्ज़ाम के अंदर इम्प्लीमेंट करके जो अपना स्कोर है उसको एम्प अप कर पाओगे, उसको लेवल अप कर पाओगे। तो उसी के लिए आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करते हैं। कुछ पॉइंट्स के अंदर मैंने आपकी सारी चीज़ें जो हैं वो लिख ली हैं और उसके अकॉर्डिंगली मैं आपसे डिस्कस करना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहली चीज़ तो जब भी आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाते हो तो हमेशा एक अपनी आदत बना लो कि टाइम पे पहुंचना है एग्ज़ाम के अंदर। अराउंड अराउंड हर एक एग्ज़ाम के अंदर पाँच से दस कमेंट्स मेरे पास ऐसे आ जाते हैं कि मैं एग्जामिनेशन सेंटर पे नहीं पहुंच पाया। ये बहुत ही सिली सी बात है कि मैं आपको ये समझा रही हूँ इतने बड़े होने के बाद भी, लेकिन फिर भी गलतियाँ होती हैं। तो इसलिए आपको ये मेक श्योर करना है कि टाइम पे एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुँचो। दो फोटोज़ आपके साथ में होने चाहिए, आईडी कार्ड जिसके अंदर आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन है वो आपके साथ में होना चाहिए, और एडमिट कार्ड आपके पास में हार्ड कॉपी में आपके साथ होना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आपके पास में हैं, उसके बाद में अगर आप एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचते हो तो एंट्री लेने के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। एंट्री ले ली है, एग्ज़ाम आपका है, तो उसके अंदर क्या-क्या करना है या अभी एग्ज़ाम से पहले उसके लिए कैसे तैयारी करनी है, उन चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। फर्स्ट पॉइंट जो है आपका वो है कि रियल टाइम जो आपका एग्ज़ाम है, अभी आपके स्टेटस आउट हो चुके हैं, सबको पता है कि आपका एग्ज़ाम किस टाइम पे होने वाला है। तो रियल टाइम जो आपका एग्ज़ाम का होने वाला है उसी टाइम के अंदर आपका जो एग्ज़ाम है, जो मॉक टेस्ट है वो प्रैक्टिस करो। इससे क्या होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको नाइट में अपना पढ़ाई करने की आदत होती है और डे टाइम में वो यूजुअली अपनी नींद में होते हैं या सोते हैं। तो एक बायोलॉजिकल क्लॉक होती है जो हमारे बॉडी के अंदर काम करती है। जिस पर्टिकुलर टाइम के ऊपर जो एक्टिविटी हम करते हैं उस टाइम पे हमारा ब्रेन उसी के सिग्नल देता है। तो इसलिए अगर हम अपना मॉक टेस्ट उस टाइम के अंदर सोल्व करेंगे, अपने ब्रेन को एक्टिव रखेंगे, तो हमारा ब्रेन उस टाइम पे भी एक्टिव होगा। ये काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। छोटी छोटी चीज़ें ही मिलके एक कलेक्टिव जो आपको रिजल्ट है वो देती है। तो हर पॉसिबल कोशिश हमें करनी चाहिए जब भी हम एग्ज़ाम देने जाते हैं। तो रियल टाइम जो आपका एग्ज़ाम है उसके टाइम पे आपको मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना है। हर एक तरह की इन्वायरमेंट में मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करके देखना है। ह्यूमिड वेदर में भी आपको बिना एसी के भी, एसी बिल्कुल चिल्ड है उस सिचुएशन में भी, सिर्फ फ़ैन चल रहा है उस सिचुएशन में भी, क्योंकि आपका जो लैब है, एग्जामिनेशन सेंटर है, वो किसी भी कंडीशन की हो सकती है। ऐसे ऐसे पसीने टपक रहे होते हैं, यहाँ से पूरा हाथ गीला हो जाता है और सीट के ऊपर हम लिख रहे होते हैं। तो ऐसी सिचुएशंस में भी जो आपको अपना एग्ज़ाम है वो अटेम्प्ट करना पड़ता है। और उस टाइम के अंदर हम ना ही कोई एक्सक्यूज़ दे सकते हैं, ना ही मॉक को पोज कर सकते हैं, ना ही कोई भी चीज़ ऐसी हो सकती है कि हाँ भाई ये चीज़ थी इसकी वजह से हमारा एग्ज़ाम नहीं हो पाया अच्छे से। तो इसके लिए हमें अभी से तैयारी करनी है कि हर सिचुएशन के हम यूज़ टू हों, किसी भी सिचुएशन की वजह से एक घंटे के अंदर हमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। उस एक घंटे में चाहे हमारे ऊपर बारिश होती रहे, लेकिन हमारा जो फोकस है वो हमारा एग्ज़ाम के ऊपर होना चाहिए। तो ऐसी सिचुएशन आपको अपने दिमाग की डेवलप करनी है। सेकंड पॉइंट सेकंड पॉइंट आपका ये है कि बहुत ही कॉमन चीज़ है, हर किसी को पता है, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे एस्पिरेंट गलती करते हैं कि हर एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का है। कोई क्वेश्चन के ऊपर आपने इतना बड़ा पेज भर के सोल्व किया है वो भी दो ही नंबर देगा, और किसी क्वेश्चन का आपको आंसर याद था वो भी दो ही नंबर देगा। तो इसका मतलब बताने का लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि बहुत बार हम ईगो के ऊपर लेके क्वेश्चंस के साथ फाइट करते रहते हैं, या हमें ऐसे लगता है कि नहीं मैथ्स का ये टॉपिक तो मेरा फेवरेट है, इसका क्वेश्चन में से कैसे नहीं निकला, उसके ऊपर आपने ओवर टाइम दे दिया और जो क्वेश्चन आपका एक सेकंड के अंदर हो जाने वाला था वो आप देख ही नहीं पाए। तो ये सिचुएशन ना हो उसके लिए आपको ये समझना है कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है आपके लिए वो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको करने हैं, ना कि ये है कि किसी पर्टिकुलर सेक्शन के। जैसे मैथ्स के आपने अगर दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी निकाल दिए तो दो चार ही नंबर देंगे, और अगर उसके सेम टाइम के अंदर अगर इंग्लिश के आपने दस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए होते तो बीस नंबर आपको वो देते, और जहाँ वो आपको चार नंबर मिलेंगे। तो आपको एग्ज़ाम के अंदर इंटेले जो आप बोलते हो ना स्मार्टली प्ले करना है, तो स्मार्टली प्ले करके आप लोगों को जो आपका एग्ज़ाम है वो देना है। कभी भी एक क्वेश्चन के ऊपर स्टक नहीं होना है। और यही चीज़ होती है जो स्टूडेंट्स के मार्क्स को डिक्रीज़ करती है या उनका जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसको बिगाड़ देती है। तो थर्ड पॉइंट इससे ही रिलेटेड है। थर्ड पॉइंट ये है कि आपको एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करने के लिए एक सीरीज़ होनी चाहिए, एक सीक्वेंस होनी चाहिए, आपका एक तरीका होना चाहिए कि मुझे कैसे एग्ज़ाम अटेम्प्ट करना है। और उसके लिए अभी से आपको मॉक टेस्ट के ऊपर रेगुलर प्रैक्टिस करनी होगी। मॉक टेस्ट यूजुअली एस्पिरेंट्स दे रहे हैं, अगर कुछ अभी भी नहीं दे रहे हैं तो उनके लिए तो हाथ जोड़ के ही रिक्वेस्ट कर सकती हूँ कि प्लीज़ मॉक टेस्ट अटैम्प्ट कर लो। अगर आप मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करना चाहते हो तो ऑलरेडी सब टेस्ट बुक से ही अटैम्प्ट कर रहे होंगे, जिनका Pass Pro अभी एक्सपायर हो गया है या जिनके पास में नहीं है, प्रीवियस ईयर मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो अपना Pass Pro ले लेना, DSSC coupon code लगा लेना, आपको एक्स्ट्रा ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। फिलहाल जो भी सेल चल रही है उसके अंदर आप अपना जो Pass Pro है, अगर किसी का ख़त्म होने वाला है या ख़त्म हो गया तो अपना ले लो और लास्ट के टाइम तक अपने मॉक टेस्ट लगाते रहना। अभी इस मॉक टेस्ट के अंदर ही आपको एक रूटीन बनाना है कि मुझे इस तरीके से अपना पेपर अटेम्प्ट करना है, कौन से सीक्वेंस में आपको जाना है। कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो सबसे पहले मैथ्स अटेम्प्ट करते हैं, फिर जो भी अपना फेवरेट सब्जेक्ट होता है वो अटेम्प्ट करते हैं। बट लॉजिकली और जो एक मेरे को जो फिक्स पैटर्न लगता था वो मैं ये था मैं सबसे पहले जीएस अटेम्प्ट करती थी, उसके बाद में मैं इंग्लिश अटेम्प्ट करती थी, उसके बाद में मैं रीजनिंग अटेम्प्ट करती थी और लास्ट में मैं मैथ्स अटेम्प्ट करती थी। मेरा जो पैटर्न था वो इसलिए था कि मैं ये सोचती थी कि जिस क्वेश्चन को करने में सबसे कम टाइम लगेगा वो मैं सबसे पहले करूँगी, ताकि मैक्सिमम क्वेश्चन मिनिमम टाइम के अंदर मैं कर पाऊँ। तो मेरे को जीएस में आप सभी को पता है कि सबसे कम टाइम लगता है, मैं जीएस पहले कर लेती थी, फिर इंग्लिश कर लेती थी, रीजनिंग और फिर मैथ्स कर लेती थी। आपका जो भी पैटर्न आपको फिक्स है, आप उसने अपना पैटर्न फिक्स कर लीजिए। अगर अभी तक भी नहीं किया है तो एक पैटर्न बना लीजिए और उसी के ऊपर आप लोगों को अपना जो एग्ज़ाम है वो अटेम्प्ट करना है। कोई भी एग्ज़ाम वाले दिन के ऊपर अलग से चेंजेस नहीं करने कि पहले कुछ कर रहे थे और वहाँ जाके एकदम से सारी चीज़ें बदल दी और फिर पूरा आपका जो पेपर है वो फ्लॉप हो जाएगा, पूरी चीज़ें मेहनत आपकी जो है वो बेकार हो जाएगी। उसके बाद में ये तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ें थी। जो फोर्थ पॉइंट आप लोगों का होने वाला है, फोर्थ पॉइंट ये है आपके पास में कि हंड्रेड क्वेश्चन है और वन आवर है ओनली, मतलब हंड्रेड क्वेश्चन सिक्सटी मिनट, एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट आपको प्रॉपर मिल नहीं रहा है। तो time management is the key. जिसने टाइम मैनेज कर लिया, जो भी वन डे एग्जाम्स होते हैं, जो भी आपके ऑनलाइन एग्जाम्स होते हैं, उनके अंदर जो टाइम मैनेज कर लेता है वो जीत जाता है इस गेम को। और जो टाइम मैनेजमेंट है उसी की वजह से यूजुअली जो स्टूडेंट्स हैं वो फेस करते हैं प्रॉब्लम्स। अभी सीपीओ का एग्ज़ाम हुआ था, इतने मैसेजेस मेरे पास आए थे कि मैं पेपर नहीं देख पाया पूरा, मैं पूरे क्वेश्चंस नहीं अटेम्प्ट कर पाया, मैं ये नहीं कर पाया, मैं वो नहीं कर पाया। और उसका सिर्फ एक बेसिक रीज़न होता है, किसी भी एक क्वेश्चन के ऊपर स्टक हो जाना या आपने अपना ऑलरेडी टाइम मैनेजमेंट बनाया नहीं है। आपको दिमाग के अंदर क्लैरिटी होनी चाहिए कि इतने मिनट जब बची हुई होंगी तो मैं इस सेक्शन के ऊपर होऊंगा, इतने मिनट जब बची हुई होंगी तो मैं इस सेक्शन के ऊपर होऊंगा। मैं जब अपना पेपर के अंदर वो टिक टिक ऊपर चलने वाली घड़ी थी वो देखती थी, पचपन मिनट जब बची हुई है तो मुझे इंग्लिश के ऊपर स्विच कर जाना है, ऑलमोस्ट मेरी ये रहती थी। उसके बाद में जब मेरे पास लगभग ये होता था कि अभी फोर्टी नाइन मिनट्स हैं या फोर्टी एट मिनट्स हैं, उस टाइम के ऊपर मैं रीजनिंग के ऊपर आ जाती थी। और जब आ, मेरे एग्ज़ाम के अंदर पैंतीस मिनट बची हुई होती थी उस टाइम के ऊपर लगभग मैं मैथ सेक्शन के ऊपर आ जाती थी। तो एक टाइम आपको फिक्स करना होगा, अभी देखना होगा कि आपको किस सेक्शन के अंदर कितना टाइम लग रहा है। यूजुअली मैं जीएस के अंदर पाँच मिनट लेती थी, इंग्लिश के अंदर सात से आठ मिनट लेती थी मैं, और आपका रीजनिंग जो है उसके अंदर बारह से सत्रह मिनट लग जाते थे कभी कभार अगर पेपर थोड़ा सा लेंथी है तो। और मैथ्स के अंदर जो मेरा टाइम था वो यूजुअली पच्चीस मिनट से अट्ठाईस मिनट के अराउंड लगता था। और उसके बाद में जो टाइम बचता था उसके अंदर मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चंस और जो ऐसे क्वेश्चंस थे जो मुझे आते थे या किसी कारणवश में से नहीं हो पा रहे थे उनको मैं कर लेती हूँ। तो ये आपका एक फिक्स टाइम रूटीन होना चाहिए कि इतने टाइम के अंदर मुझे इतना क्वेश्चंस कर लेने हैं। तो इससे क्या होगा कि आप किसी भी क्वेश्चन के ऊपर स्टक नहीं होगे। और यही एक चीज़ है जो आपको मैं कितनी बार बता चुकी हूँ कि जो आपका गेम जो है वो बिगाड़ भी सकती है और आपको गेम के अंदर हीरो भी बना सकती है। अगर आप एक क्वेश्चन के ऊपर स्टक होके रह गए तो आपका पूरा टाइम चला जाएगा और आपको पता ही नहीं लगेगा। तो एक क्वेश्चन के ऊपर स्टक ना होने का एक जो सबसे बड़ा रूल मैं आपको दे रही हूँ वो एक सिंपल सा फंडा है और अपना ये फिफ्थ पॉइंट है कि क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करना है, ये डिसाइड कैसे करना है। पहले पाँच सेकंड के अंदर हमें डिसाइड करना होता है कि मुझे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है या स्किप करना है। तो उस केस के अंदर आपको क्या अपना जो माइंड गेम है वो चलाना है। जैसे ही आपने क्वेश्चन पढ़ा, अगर आपको क्लियरिटी है कि yes I know the formula, I know the pattern, आपका पेन चलना स्टार्ट हो गया तो अटेम्प्ट इट राइट नाउ. अगर आपने उस क्वेश्चन को पढ़ा और आपको पता है कि मुझे कैलकुलेशन के अंदर इसके अंदर थोड़ा सा टाइम लग जाएगा या मुझे थोड़ा सा इसके अंदर ऐसा हो सकता है कि एक से डेढ़ मिनट का टाइम लग जाए, मार्क फॉर रिव्यू करो और नेक्स्ट करो। अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन के अंदर मुझे सोचना पड़ेगा क्या लगेगा क्या नहीं लगेगा, तो उस क्वेश्चन को स्किप करो और आगे बढ़ जाओ। ये थंब रूल है। अगर आपने किसी भी पेपर को, किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए सोचना है, करना है, तो उस केस के अंदर तो ये सिंपल फंडा है। I guess आपको समझ में आ गया होगा। अगर क्वेश्चन देखते ही आपको लगता है कि मैं इसको अटेम्प्ट कर सकता हूँ, अटेम्प्ट इट राइट नाउ. अगर आपको लगता है कि मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाएगा या मुझे थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, मार्क फॉर रिव्यू करो, आगे बढ़ जाओ। अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन के अंदर मैं फंस सकता हूँ या मुझे फॉर्मूला याद नहीं है या मुझे नहीं आता है, तो छोड़ो और आगे बढ़ जाओ। सिंपल फंडा है। अगर ये चीज़ आपने पेपर के अंदर अप्लाई कर ली तो ऑटोमेटिकली आप किसी भी क्वेश्चन के अंदर नहीं फंसने वाले हो। उसके बाद में दूसरा एक चांस होता है क्वेश्चन के अंदर फंसने का कि आप कैलकुलेशन कर रहे हो, करते करते आपको ऐसा हो गया कि दो बार आपने, एक बार आपने ट्राई किया आंसर गलत आ गया, दोबारा एक बार और ट्राई करो, अगर फिर भी आपका आंसर मैच नहीं होता है तो आगे बढ़ जाओ। इसका जो मेन रीजन होता है वो होता है जो हमारा सिक्स्थ पॉइंट है कि रॉन्ग क्वेश्चंस भी पेपर के अंदर होते हैं। आपको नहीं पता लगता कई बार कि वो क्वेश्चन रॉन्ग है और आपने उसके अंदर दो बार आप, आपने अटेम्प्ट किया, चार बार आपने अटेम्प्ट किया, आप सोचोगे कि मैं तो पूरा पैटर्न इसका ठीक लगा रहा हूँ, मुझे तो फॉर्मूला भी आता है, फिर भी ये क्वेश्चन क्यों नहीं हो रहा है, वो रॉन्ग भी हो सकता है। तो रॉन्ग क्वेश्चंस के लिए भी आपको रेडी रह के चलना है कि बाय चांस अगर क्वेश्चन रॉन्ग है तो उसके अंदर सिंपल एक ट्रिक आपको अपनानी है कि एक बार क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया, अगर आंसर आपका मैच नहीं हुआ, एक बार और क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करोगे कि मतलब आपको उसकी कैलकुलेशंस को रफली दोबारा चेक करोगे, अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो छोड़ के आगे बढ़ जाओ, हर किसी को उसके मार्क्स जो हैं वो मिल जाएंगे। अभी हम अपने सेवन्थ पॉइंट को डिस्कस करते हैं। सेवन्थ पॉइंट जो हमारा होने वाला है वो होने वाला है जो सिली मिस्टेक्स हम करते हैं।
सिली मिस्टेक्स करने का जो सबसे बड़ा रीजन होता है, एक तो ये होता है कि हम पेपर को बहुत अच्छे से नहीं पढ़ते हैं। पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ने का एग्जाम्पल सिंपल सा ये है कि आपको उन्होंने पहले सारे मिल्क और वाटर के रेशियोज दे रखे हैं, लेकिन आंसर में उन्होंने वाटर इंटू मिल्क का रेशियो पूछ लिया, मतलब थोड़ा सा घुमा दिया और वहीं आप गोल हो गए। ये हमारी सिली मिस्टेक्स होने के बहुत चांसेस होते हैं। रेडियस की जगह आपने डायामीटर पूछा है, उन्होंने आपने रेडियस लिख दिया, आपको उन्होंने टोटल डिस्टेंस पूछा, आपने सिंगल साइड का डिस्टेंस लिख दिया। ये सारे क्वेश्चन मैंने खुद गलत किए हुए हैं अपने पेपर में, तभी मैं आपको बता रही हूँ। और आप भी ये यूजुअली मॉक टेस्ट में गलत कर रहे होगे। तो अपना जो सिली मिस्टेक्स वाला पैटर्न है ना, जो भी आप मॉक टेस्ट के अंदर सिली मिस्टेक्स करते हो उनको अलग से लिख लो, और जो भी उस पैटर्न का क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आता है तो एक बार अपने आप को रिमाइंड कराओ कि इस क्वेश्चन में मैं सिली मिस्टेक करता हूँ। अगर आपने इतना कर लिया तो ऑटोमेटिकली आपकी सिली मिस्टेक्स जो हैं वो कम हो जाएंगी। आराम से आप क्वेश्चन को पढ़ो, दो सेकंड ज़्यादा लग जाएं चाहे, लेकिन आराम से क्वेश्चन को पढ़ो और उसके बाद में अपने दिमाग को एक रिमाइंडर देते हुए कि इसमें मैं सिली मिस्टेक करता हूँ और फिर आगे बढ़ो। ऑटोमेटिकली जो आपका पेपर है वो अच्छा हो जाएगा। ऑलमोस्ट ये सात पॉइंट्स हैं जिसके अंदर मैंने ऑलमोस्ट चीज़ें कवर कर ली हैं। इसके बाद में अगर आपने ये सात पॉइंट अभी से मॉक टेस्ट के अंदर लगाओगे, जैसे आपको दस मॉक टेस्ट अभी आप लगा सकते हो लास्ट के डेज में, दस के दस मॉक टेस्ट में आपको इन इन जो सात पॉइंट्स हैं इनको फॉलो करना है और फिर एग्ज़ाम वाले डे पे आपको फॉलो करना है। जो अभी आपका स्कोर आ रहा है ना, अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो नहीं कर रहे थे तो आपका स्कोर टेन प्लस मार्क्स इंक्रीज हो सकता है और मोर देन दैट भी, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। और लास्ट के टाइम के ऊपर कुछ चीज़ें आप जो बहुत ही सिली मिस्टेक्स करते रहते हो वो ये होती है कि बहुत कुछ नया नया पढ़ना स्टार्ट कर दिया, नहीं पढ़ना है। बहुत कुछ ऐसा आप सोच लेते हो कि हाँ मैं ओवर एग्जर्ट कर लेता हूँ अपने आप को, अठारह अठारह घंटे सोलह सोलह घंटे पढ़ना स्टार्ट कर दो, नहीं करना है। लास्ट के टाइम पे अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी देनी है, अपने आप को प्रायोरिटी देनी है, अपने मेंटल बीइंग को प्रायोरिटी देनी है, अपने आप को एक पॉजिटिव अफर्मेशन के साथ में आपको काम करना है कि ये चीज़ें काम करती हैं, डेफिनेटली करती हैं। साथ में आपकी अगर प्रिपरेशन अच्छी है, साथ में आपने पॉजिटिवली चीज़ों को हैंडल किया तो आपका एग्ज़ाम के अंदर आप रोक करोगे ही डेफिनेटली। और एग्ज़ाम का फंडा ही कितना है, जो प्री का एग्ज़ाम है उसके अंदर बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, बहुत सिंपल चीज़ें पूछी जाती हैं और ऑलरेडी आपको वो आती होती है। बस आके आपको ये नहीं कहना है कि मुझे आता हुआ क्वेश्चन छूट गया। उसके लिए आपको अपनी स्पीड के ऊपर काम करना है, आपको आर्ट ऑफ स्किपिंग के ऊपर काम करना है। जो जो चीज़ें मैंने बता दी हैं उनके ऊपर आज से ही काम करना स्टार्ट कर दो और एग्ज़ाम डे के ऊपर एक अच्छे एटीट्यूड के साथ में एग्ज़ाम अटेम्प्ट करना और एग्ज़ाम अच्छा होने के बाद में कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर लिखना कि इससे कौन सी ट्रिक ऐसी थी जिसके जिसने आपके एग्ज़ाम के अंदर हेल्प की और आपका एग्ज़ाम कैसा गया। जो भी आपके रिव्यूज़ रहेंगे वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के जाना। Thank you so much for watching this video. फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।